मैं संधिव करिहार्ट, मैं इसका रिपोटर हो पिला सूर्णी और मैं घटना सुब्रवार के साम 4 बजे के आसपास की तो दो तितीन बजे के आसपास की घटना थी लेकिन जो रेस्टू ये शुरू हुआ था, चार ते पांच गया पास ये शुरू हुआ था, लगबस सौ गंटे का ये रेस्टू अभ्यान का, NDRF और NDRF की टीम, कटक से भी एक टीम पहुंची थी, इसके अलावा Indian Army, इसके साथ ही जो एक्सपर्ट और भी जो इस्थानी अमने के थे, वो भी मौजू थे, जीला प्रसातन की और जो सहीं, एक मुर्चा अभ्यान चलाए गया, रेस्टू चलाए गया, लेकिन जो गंटे के अभ्यान के बाद में भी कोई रिजन आथ नहीं आया, पहले पोजिस्ट की गई, फिर राहूल जो तीर्सक्विट की गहराई पार अंदर फता हुआ है, उसके रस्टी के माधियम निकालने के लिए प्रयास किया गया, लेकिन मरोड होने के कारण पोल पहने पे, सच्छाम नहीं होने के कारण पे, जो इस तरीकिन वारबारों ने सुरू से हमियम को जानकारिया दे दी, इसलिए वो उस कमाड को अटेंड दे कर भाए इस दिए, उसको रसी से निकालने के जो प्रयास था, इसके पस्याद जो आप देख पा रहे हैं जो एक खुदाई करके लगबग 70 की खुदाई की गई है और एक टनल बनाया गया है जितने होरीजेंटल को खुदाई करने के बाद में 12 कुछ का टनल प्रिंदिया त्यार किया गया और वहां से राहूल को निकालने के जो त्यारी क करना पड़ा हाला कि इन सब चीजों के लिए जब हम देख पा रहे हैं तो पस्त्रों को तोड़ने के लिए जांजगीर चांपा और विलापूर एसी सील से एक मसीन लाएगी है और बड़े मुश्की से ड्रील मसीन के मदद से 10 से 12 पी जो दूरियां का जो चक्टान तो तो पूरा दीन इसी पर ही लग गया था अला कि इन सब पर बाद में जब रेस्क्री चला लेकिन वहां पर भी रेस्क्री बड़े बनकर सामने आए जीला प्रसाथा नो रेस्क्री टीप की लिए इसको तीबत मन गई इसके बावजूद भी प्रकृति ने ऐसा परिछा लिया कि अब उनकी जगे पर जड़ फेड़ों की जड़ निकलने लगी इसको काटने की भी आरिक मतीन की मतीन की मतीन उतारा गया इसके इतना से वियल्टी कर एक मतीन है उससे कलल की पूस्ती बोल गया है जड़ की जानने के लिए